हेलो स्टूडेंट्स ये cbsc का लास्ट येर का कोशन पेपर है mathematics basic का 2023 का set 1 तो चलिए देखते हैं कि इसमें किस तरह से questions पूछे गए हैं और आप सभी ने ये paper solve करके जाना है exam से पहले देखिए इसका first question ये बहुत ही common question है और ऐसा कई बार आया हुआ है if common difference of an ap is minus 6 then the value of a20 minus a14 is अब यहाँ पर कई बार हमें ये लगता है कि a20 और a14 दोनों की values हम पहले find करेंगे फिर उनको minus करेंगे उसके लिए हमें a चाहिए क्योंकि an का formula तभी लगेगा जब हमारे पास a और d है अब इस question में a तो दिया नहीं है तो generally students यहाँ पर confused हो जाते हैं कि a के बिना हम इसको कैसे solve करेंगे तो देखिए इसमें आपने कुछी नहीं करना बहुत easy है आपने क्या करना है a20 माइनस a14 कीजिए देखिए a20 क्या होता है a plus 19 d और a14 जो है यह होता है a plus 13 d अब हमें दोनों को minus करना है तो a20 माइनस a14 जब आप दोनों को minus करेंगे तो देखिए यह उपर वाला term है आप इसको ऐसी भी solve कर सकते हैं यहाँ पर simply minus कर लीजिए देखिए अगर easily करना है तो ऐसे कर लीजिए minus करते हैं देखिए a से कर दिया इधर कितना आया 19 d माइनस 13 d 19 माइनस 13 60 ठीक है अब देखिए इसका मतलब a20 माइनस a14 करने पर हमें क्या answer मिल रहा है 60 और d की value आपको given है कितनी minus 6 तो हमारा answer क्या हो गया 6 into minus 6 तो कितना आ गया minus 36 तो यहाँ पर हमें a की जरूरत नहीं पड़ी क्योंकि a अपने हाँ पी cancel हो जाएगा जब हम minus करेंगे तो ऐसा question आता है कई बार तो इसको ऐसे solve करेंगे आप इसके बाद देखिए question number 2 in the given figure pa and pb are tangent to a circle यह chapter 10 का question है दो tangents आपको दिये गए है angle a pb is 30 degree then angle oab आपको angle oab निकालना है कई बार हमें कुछ formula ज्याद नहीं आते कि कैसे करेंगे तो देखिए बहुत easy है आप इसको पहले o और b को join कर लीजे अब यहाँ पर देखिए जो angle a pb है वो है 30 degree ठीक है अब हमें इस chapter में एक property है कि जो दो radius की बीच में जो angle बनेगा मींस यह वाला angle a o b और angle a pb यह दोनों का sum जो है वो कितना होगा 180 degree होगा यह supplementary होगा यह question भी है एक पीछे back exercises में तो इसका मतलब हमारा angle a o b इसकी value कितनी आ जाएगी क्योंकि वो 130 है इसकी value आ जाएगी 150 degree अब देखिए जो a o b triangle है इसमें हमारे पास एक angle है 150 और जो बाकी के दो angles हैं मतलब angle o a b और o b a यह दोनों equal होंगे क्योंगे क्योंकि o a और o b क्या है radius है दोनों equal है तो उनके opposite angles भी equal होंगे that means दोनों कितने कितने के होंगे अब तीनों का sum होना चीए 180 और a o b है 150 means हमारे पास जो दो angle बचे उन दोनों को मिला के हमारे पास आना चीए 30 degree तो 30 degree है तो इसका मतलब इसका half कर दीजे दोनों कितने के होने चीए 15 degree के तो इसका correct answer क्या हो जाएगा b option question number third if cosec a is 7 by 5 then the value of 10 a into cos a अब देखिए अगर हम यहाँ पर थोड़ा सा अपना दिमाग लगाएंगे तो हम पहले कोशिश करते हैं इसको solve करने की यह दो तरीके से हो सकता है या तो आप पहले cosec a की value को use करके 10 a और cos a की value निकाल लिए right angle triangle बनाके फिर values बूट करिए उससे हो जाएगा लेकिन उससे भी easy है कि हम पहले इसको solve कर लेते हैं देखिए 10 a क्या है 10 a होता है sine a upon cos a और into cos a वहाँ पहले से दिया हुआ है देखिए cos a से cos a कड़ गया मतलब यह जो right side है इस पूरे को solve करके है क्या मिला sign है अब cos a है हमारे बास 7 by 5 तर सकम पतब sign है कितना होगा 5 by 7 क्योंकि sign है जो cos a कर रहसे प्रोगल होता है तो देखिए हमारा answer आ गया तो generally जो भी mcqs होते हैं इसमें हम यही सोचना है कि हम अपना answer कैसे easily निकाल सकते हैं without wasting the time then next question है आपको distribution दिया है आपको model class बता जिए model class means आपको पता है कि mod निकालने वाली class तो mod कैसे निकाला जाता है जो frequency वाली लाइन में सबसे maximum value होती है उससे आपको पता लग जाता है model class कौन सी है अब यहाँ पर देखिए एक चीज आपने ध्यान देनी है यहाँ पर marks below दिया हुआ है तो आप पहले इसके लिए table बनाएंगे ऐसे 0 से 10 वाली तो 0 से 10 वाली कितने students है एक यह आपको इन्होंने add करके दिये है means यह आपको cf दिया हुआ है तो आपने इससे पहले f बनाना है तो आप पीच में चाहे बना लिजिए तो वो easy हो जाता है देखिए 0 से 10 का हो जाएगा 1 अब अगला आप ले लिजिए interval 10 से 20 अब कि देखिए next line में 5 है तो इसका मतलब यहाँ पर आना चाहिए 4 क्योंकि जब हम cf बनाते हैं तो cf के लिए क्लिए करते हैं तो इसमें जब हम cf से f बनाएंगे तो हमें क्या करेंगे दोनों को minus करके अपनी series पूरी करेंगे इसके बाद आईए 20 से 30 अब अगला है 13 तो कित इसना हो गया 8 तो यह आ गया अगला 8 देन 32 40 15 मैंनेस 13 2 42 50 16 मैंस 15 1 तो देखिए आपका model class क्या है यह वाली जिसमें highest frequency है वो क्या है 8 तो 20 से 30 यह इसका answer है तो आपने यहां ध्यान देना है क्योंकि देखिए हमारे पास option में range दिवी है और जो question है उसमें marks below दिया हुआ है that means आपने पहले इसको इस form में convert करना है फिर यह आगे solve होगा तो यह चीज हमें ध्यान देनी है ऐसा question अगर बाद में भी कहीं पर आता है तो पहले हमें देखना पड़ेगा कि क्या हमें इस तरह से table बनाने की ज़रूरत है या उसको सीधर से solve करना है अब इसके बाद देखिए question number five the pair of linear equation आपको दो linear equation दिये आपको पताना है इन चार में से क्या option होगा तो यह आप solve करके भी देख सकते हैं इसमें condition लगा के भी देख सकते हैं a1 upon a2 b1 upon b2 इस तरह से तो आपको उसका अंसर पता लग जाएगा कि क्या है question number six x और y की value given है आपको right side में जो part दिया है यह solve करना है यह हो जाएगा solve easily x की जगह पे put कीजिए y की जगह पे put कीजिए फिर कुछ common लेंगे identity बनेगे आपको sin square theta plus cos square theta common लेने से जो हमें पता है one होती है तो आप इसका answer find out कर सकते है then question number seven question number seven को leave कर दीजिए क्योंकि यह इस बार delete हो चुका है असले बस से degree of a zero polynomial अब देखिए zero polynomial means क्या है एक polynomial जो जिसको हम लिख सकते है simply zero अब किसी भी number को हम कैसे लिख सकते हैं मानलो हमारे पास कोई number है three तो आप three को क्या लिख सकते हो three x की power zero तो इसी तरह से कोई भी zero polynomial है तो उसकी degree क्या होगी x की power क्योंकि उसमें x वाला term तो है नहीं तो वो कितनी जाएगी zero question number nine which of the following is an irrational number इसको आपको solve करके देखना पड़ेगा क्योंकि ऐसे देखने से तो लग रहा है कि सारे ही irrational है पर ऐसा नहीं है जब आप solve करेंगे whole square का formula लगा के उससे आप check कर सकते हैं कि irrational कौन सा मिलेगा आपको question 10 roots of the quadratic equation are equal if equal roots की condition लगाएंगे b square minus 4 is equal to zero उससे solve करके आप देखेंगे कि आपको सा option सही मिल रहा है इसके बाद question number 11 distance between the points दो points की बीच की distance निकालनी है easily हो जाएगा question number 12 two cubes each of 5 cm edge are joined end to end यह आपका ncrt का ही question है दो cubes से आपको join करना है तो जब हम join करेंगे तो क्या हो जाएगा वो एक cuboid बन जाएगा तो उसकी length जो हो क्या हो जाएगी 5 और 5 add हो जाएगी 10 breadth और height हम 5 cm लेंगे आपको उसका surface area निकालना है तो cuboid का surface area का formula यूज़ करेंगे इसमें question 13 a die is rolled once एक die को roll करेंगे हमारे पास probability क्या है आने की 1 से लेके 6 तक के numbers आपको find करना है the probability that the obtained number is more than 5 और more than 5 क्या है 6 कितने numbers है एक ही number है that means probability क्या हो जाएगी 1 by 6 if the mean and mod of a distribution are this तो आपको median निकालना है using empirical formula इसमें वही formula यूज़ होगा जो आपके NCIT के book में दिया हुआ है mod is equal to 3 median minus 2 mean इससे आप solve करके median find out करेंगे now question number 15 area of segment of a circle of radius r and central angle 90 area of segment का formula आपको आता है sector minus triangle triangle के area क्या हो जाएगा half into base into height यहाँ पर base और height क्या लेंगे हम दोनों ही r होगा means half r square होगे triangle के area और sector के area क्या होगा हमारे पास pi r square theta upon 360 theta कितना है 90 90 upon 360 cancel हो जाएगा 4 तो यह बन जाएगा pi r square upon 4 minus half r square means 15 का c part quadratic polynomial having 0, 7 and 0 is अब आपको बताना है इन में से कौन सा पॉलिनोमील है जिसके 0's 7 और 0 है तो आपको पास दो तरीके हैं आप यह 7 और 0 दोनों को अलग अलग x की जगा पर पूट करके देखे कि किसमें आपको दोनों cases में 0 मिल रहा है solve करके तो उससे आप पता लगा सकते हैं question number 17 यह bpt का question है d e जो है bc के parallel आपको given है a d upon db is 2 upon 3 आपको बताना है d e upon bc अब देखिए bpt में क्या होता है sides के ratios equal होते हैं तो a d upon db जितना है उतना ही a e upon e c भी होगा और d e upon bc भी होगा that means 2 ratio 3 question number 18 at some time of the day the height and length of the shadow of a man are equal तो sun का altitude बताना है देखिए बहुत easy question है जब हमारे पास height और length of the shadow एक man है यह man के height है h और shadow जो है length उसकी क्या है यह वाली यह दोनों equal हैं तो suns का altitude क्या होगा ऐसा कब होता है जब दोनों बराबर होते हैं ऐसा कब होता है जब हमारे पास 45 degree है क्योंकि देखिए 1045 आप solve करोगे दोनों equal हैं तो वह बहना आज़ें next question is assertion reasoning का है question 19 pa and pb are tangent to a circle centered at o and angle o pa o pa is given to you 30 degree तो आपको बताना है कि pa b equalator triangle होगा या नहीं होगा अब देखिए o pa 30 degree है तो आप पहले ये देखेंगे कि o pa 30 है तो o pb ये कितना होगा ये भी 30 हो जाएगा ये बन गया 60 अब देखिए ये 60 है और ये दो equal tangents है हमारे पास देखिए ये पूरा angle बन गया 60 degree का अब हमारे पास अगर ऐसा देखा जाए तो o a and o b ये दोनों क्या है radius और pa and pb क्या है tangent है अब pa और pb equal है तो उनकी opposite angles भी equal होगे that means ये जो angle है ये angle और ये वाल angle ये दोनों equal हो जाएंगे